Hello everyone, welcome back to my channel. तो आज की इस वीडियो में हम बनाएंगे short Kurti, जो आजकल छोटी कुर्ती चल रही है। मैं यहाँ पे ना साइड में एक फ़ोटो भी डाल दूँगी, इस टाइप की ना कुर्ती वगैरह चल रही है, तो बहुत ही ट्रेंडिंग है और कॉटन में ज़्यादातर ये कॉटन प्रिंट के अंदर ही चल रहा है। तो आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप प्लेन फैब्रिक बनाना चाहते हैं या ऐसे प्रिंटेड फैब्रिक बनाना चाहते हैं, तो जिस पे आपको अच्छा लगे उस पर बना सकते हैं। और इसको बनाने के लिए मिनिमम अगर पतले इंसान है, पतला इंसान है तो थर्टी फोर बस्ट तक का है तो डेढ़ इंच कपड़े में बन, डेढ़ मीटर कपड़े में बन जाएगा। और थोड़ा सा हेल्दी इंसान है तो उसमें कम से कम दो मीटर फैब्रिक लगेगा, क्योंकि थोड़ा सा इसमें क्या होगा, इसकी जो लेंथ बढ़ानी पड़ेगी स्लीव्स की। ये आपके ऊपर डिपेंड करता है कि लेंथ कितनी रखना चाहते हैं, मतलब डेढ़ से दो मीटर में बन जाएगा। फिर इसमें प्रिंट जो देख रहे हैं आप ऊपर की साइड जो बना हुआ है, तो उसको ध्यान में रखते हुए मैं इसको डबल फोल्ड कर ले रही हूँ, इस तरह से मिलाते हुए ऐसे फोल्ड कर लिया है। और फोल्ड कर लेने के बाद ना इसको हम नीचे तक एकदम बराबर कर लेंगे और उसके बाद इसको एक बार और फोल्ड कर लेंगे। पहले तो मैं इसको दो फोल्ड अभी मैंने रखा हुआ है तो इसको हम सीधा कर ले रही हूँ, कहीं से मुड़ा वगैरह ना हो। और लेंथ हमें जितनी रखनी है उतना हम रख लेंगे। तो इस तरीके से रखते हुए नीचे तक मैंने फ़ोल्ड कर लिया। और जो भी प्रिंट हो ना तो उसका आप ध्यान रखें, अगर प्रिंट आपने ध्यान नहीं दिया ना और गड़बड़ हो गया तो फिर वो थोड़ा सा अजीब लगता है कि प्रिंट ऊपर नीचे देखा ही नहीं हमने और बना दिया। तो प्रिंट का थोड़ा सा ध्यान रखना पड़ेगा। और इस तरीके से एक बार और फोल्ड कर दे रही हूँ मैं, फोर फोल्ड हो जाएगा, जिससे क्या होगा फ्रंट और बैक दोनों ही कटिंग हो जाएगी। तो ये फोल्ड कर दिया इस तरह से, ये देखिए दो खुले दो बंद पार्ट हैं। और अब हम लेंथ का निशान पहले ले लेते हैं, क्योंकि पूरा लंबा तो हमें लेना नहीं है। और इस टॉप को बनाने के लिए ना कम से कम पच्चीस से सत्ताईस इंच लंबाई रखी जाती है, पच्चीस इंच तक लंबाई रहती है। मैं यहाँ पर ना इसको तीस इंच ले रही हूँ, हल्का सा लंबा ले रही हूँ। तीस इंच भी ज़्यादा लंबा रेडी नहीं होगा, क्योंकि ये सिलने के बाद अट्ठाईस इंच तक रेडी होगा, तो एक दो इंच ही मैं एक्स्ट्रा रख रही हूँ। नॉर्मली लोग पच्चीस, छब्बीस, सत्ताईस इंच तक रखते हैं इस टॉप की लेंथ, उससे ज़्यादा नहीं रखते हैं। तो यहाँ पे मैं तीस रख रही हूँ, मार्जिन को ऐड करते हुए दो इंच मैंने मार्जिन रखा हुआ है। तो इस तरीके से हमने कट कर लिया। और बाकी में तो हम स्लीव्स कटिंग कर लेंगे और स्लीव्स आ जाएगा और नेक की डिज़ाइनिंग वगैरह जो भी करना होगा वो हो जाएगा। और इसमें हम टॉप की कटिंग करेंगे, यानी कि शॉर्ट्स बनाएंगे। <clears throat> तो फोर फोल्ड हो रखा है कपड़ा। और अब देख लेते हैं, जैसे नॉर्मली जो भी आपके मेजरमेंट्स हो ना वो आपको निशान लगाना है। जैसे कि यहाँ पर शोल्डर तेरह इंच था तो उसका साढ़े छः इंच निशान लगा दिया, आर्मोल सात इंच निशान लगा दिया, यहाँ पर सात इंच आर्मोल लगाना है आपको ऊपर। फिर इसके बाद वेस्ट लगाना है आपको तेरह या चौदह इंच, तो मैं यहाँ पर तेरह इंच लगा रही हूँ।
चाक यहाँ पर बीस इंच पे लगा रही हूँ, इक्कीस इंच तक आप लगा सकते हैं। ये आपके ऊपर डिपेंड करता है, अगर आप अठारह इंच चाक रखना चाहते हो तो अठारह इंच भी रख सकते हैं। जिसको चाक, जिसको ये पहनना है उससे आप पूछ लें कितना चाक उसको रखना है, तो उतना आप चाक का निशान लगा दें। जैसे ऊपर हमने सिक्स पॉइंट फाइव इंच का निशान लगाया था, वैसे ही नीचे भी निशान लगा दिया मैंने और इन दोनों लाइनों को मिला दिया इस तरीके से। और यहाँ से हम इसको आर्मोल का शेप दे देंगे राउंड करते हुए। ये देखिए मिला दिया है। यहाँ से एक इंच नीचे की साइड निशान लगाऊंगी इस तरीके से सीधा करते हुए और इसको राउंड कर लेंगे ऐसे। ये हमारा आर्मोल का शेप बन जाएगा। तो एक इंच आप निशान लगाएं, इस तरीके से राउंड शेप दे दें, बहुत ही ईजी है। अब हम चेस्ट का निशान लगाएंगे। चेस्ट का जो मेज़रमेंट था लूजिंग ऐड करते हुए वो चौंतीस इंच था, तो यहाँ पे मैं साढ़े आठ इंच पे निशान लगा दूँगी। ये जो कुर्ती बनेगी, जो short Kurti बनेगी, ज़्यादा आपको थोड़ा सा लूज़ रखना तभी अच्छा लगेगा। और यहाँ पर जो तीस इंच हमारा वेस्ट है, तो इसका चौथाई जो आएगा साढ़े सात इंच आएगा, सेवन पॉइंट फाइव इंच। तो यहाँ पर हम इसको सेवन पॉइंट फाइव इंच पे निशान लगाएंगे इस तरह से। उसके बाद यहाँ पर जो भी आप चेस्ट का मेजरमेंट लगाएं ना, जैसे कि साढ़े आठ इंच लगाया है, तो यहाँ पे ना नौ इंच मैं लगा रही हूँ, हाफ इंच एक्स्ट्रा आप रखें हिप मेजरमेंट, ठीक है। और वैसे भी कुर्ती आपको लूज़ रखना और इसको ऐसे घुमाते हुए हल्का हल्का राउंड करते हुए निशान लगा दें। तो छत्तीस इंच अगर वैसे मान लें तो छत्तीस इंच हमारा हिप मेजरमेंट था, उसका चौथाई नौ इंच आ गया। और यहाँ पे दामन आपको फिर हाफ इंच एक्स्ट्रा रखना, जो भी आपने हिप मेजरमेंट में रखा था। यहाँ पे मैंने साढ़े नौ इंच पे निशान लगाया नीचे दामन, और इसको मिला लेंगे हम। नाइन पॉइंट फाइव इंच रखा है दामन, और यहाँ पे एक इंच में नीचे मार्जिन का निशान लगा दीजिए जो एक इंच फोल्ड होगा। तो इन लाइंस को मैं मिला लूँगी इस तरीके से। मार्जिन का एक इंच हो गया, इस तरीके से ये फोल्ड हो जाएगा। और साइड में अभी हमने मार्जिन नहीं रखा है, तो वो भी देख लेते हैं कितना रखना है। और शोल्डर भी डाउन कर लेंगे हाफ इंच हम इस तरह से। शोल्डर डाउन करना बहुत ज़रूरी ताकि परफेक्ट एक बार शेप आ जाए। ये एक एक इंच का मार्जिन दे रही हूँ, आप डेढ़ इंच तक का मार्जिन रख सकते हो। अब इन मार्जिन्स को हम मिला लेंगे। ये बॉटम से जहाँ पे साइड चाक है वहाँ तक मिला ले रही हूँ, ये ऊपर का हम शेप दे देंगे मिलाते हुए। तो नॉर्मली इतना हमें कटिंग करना था, उम्मीद है यहाँ तक आपको समझ में आ गया होगा। सारे जो भी मेजरमेंट्स हैं मैं यहाँ पे स्क्रीन पे तो डालती ही जा रही हूँ। यहाँ से देखिए एक इंच का निशान लगाना है अंदर की साइड, इसको हम मिला लेंगे। और उसके बाद यहाँ से हम फ्रंट आर्मोल के लिए डीप जो नेक आर्मोल बनता है उसका निशान लगा लेंगे इस तरीके से। ये देखिए ये बन गया फ्रंट आर्मोल। तो इस तरीके से आप इजीली बना सकते हो, बस एक इंच आपको अंदर के निशान लगाना और उसको मिलाते हुए इस तरीके से बना देना है। मैंने इससे पहले बहुत सारी सूट वगैरह की वीडियोस डाली हुई जिसमें सब समझाया हुआ है कि किस तरीके से इसकी कटिंग वगैरह होगी या मेजरमेंट किस तरीके से लेंगे, निशान कैसे लगाना है। तो उसमें तो उन वीडियोस में भी आप देख सकते हो। और यहाँ पर पहले हम क्या करेंगे, बैक आर्मोल की कटिंग करेंगे और यहाँ से मार्जिन जो एक इंच रखा है वो भी मिलाते हुए कटिंग कर लेंगे।
इस तरह से। कटिंग हो गया है और चाक जो हमने जहाँ पे बनाया है ना, वहाँ पर भी एक कट लगा देंगे ताकि हमें ध्यान रहे कि यहाँ से ही हमें चाक का फोल्ड करना है। बहुत ज़रूरी, ज़रूर लगाएं आप ताकि पता चल जाए दोनों साइड चाक कितने में बनाना है। अब एक पल्ला इसके अंदर से अलग कर लेंगे और उसके बाद ना हम फ्रंट आर्म होल की कटिंग कर लेंगे। तो वो जो हमने अलग करा है वो बैक के लिए हो गया और ये फ्रंट के लिए हो जाएगा। जो शॉर्ट कुर्तीज़ है मार्केट में बहुत ज़्यादा अभी अवेलेबल है और ऑनलाइन साइट पे भी, वेबसाइट वगैरह पे भी खूब मिल रहे हैं ये। अगर आप थोड़ी सी अगर इसको समझ लेंगे, वीडियो को एंड तक देख लेंगे तो आप घर पे अपना खुद से ही बना सकते हैं। अगर आपको शॉर्ट कुर्तीज़ पहनना पसंद है या घर में किसी को पहनना पसंद है तो आप खुद से ही बना सकते हैं इन कुर्तीज़ को। तो ये हमारा फ्रंट आर्म होल की हमने कटिंग कर ली है और मिड में एक कट लगा दी ताकि पता चल जाए यहाँ से हमें नेक की कटिंग करनी है। अब हम स्लीव्स की कटिंग कर लेंगे। ये उल्टे वाले साइड से मैंने रख लिया, सीधे वाले साइड में था पहले ये, तो उल्टे वाले साइड से मैंने रख लिया है इसको। और यहाँ पे ना बैक नेक की हम निशान लगा लेते हैं। बैक नेक मुझे ज़्यादा डीप नहीं चाहिए, नॉर्मल चाहिए। तो तीन इंच चौड़ाई का निशान लगाएंगे और गहराई अपने अकॉर्डिंग आप रख सकते हैं। मैं यहाँ पे चार इंच रखूँगी। इसको मिला लेंगे इस तरीके से और राउंड शेप दे देंगे ऐसे। तो इसकी तो हम तिरछी पट्टी लगा के स्टिचिंग करेंगे, बुकरम वगैरह नहीं लगा रहे, बहुत इजीली रेडी हो जाएगा फिनिशिंग के साथ। तो इसी मेथड से आप बनाएंगे ना, बहुत इजी रहेगा। इस पर बैक मैंने लिख दिया बी बनाने ताकि पता चल जाए यार ये फ्रंट पार्ट हो गया। तो फ्रंट के लिए तो हमें नेक की कटिंग करनी पड़ेगी। तो मैं इस तरीके से बता रही हूँ ना, बहुत ईजीली आप बना लोगे, मतलब बिना बुकरम वगैरह के, और एकदम फिनिशिंग के साथ नेक रेडी हो जाएगा। आर्मोल को मैंने इस तरीके से नाप लिया है और दस इंच आ रहा है, ये ज़रूर नाप लें ताकि आप जब स्लीव्स काटें तो आप कम से कम उसमें दस इंच नौ इंच कम से कम रेडी रखें, क्योंकि हाफ़ इंच ऊपर सिलाई में चला जाता है, हाफ़ हाफ इंच तो एक इंच तो वैसे भी चला जाता है। इस तरीके से फोल्ड कर ले रहे हैं फैब्रिक को जिसमें हमारे दोनों ही स्लीव्स आ जाएँ उल्टे वाले साइड से, और एक बार और फोल्ड कर दिया इस तरह से। यहाँ पर भी आपको प्रिंट का ध्यान रखना है कि प्रिंट ऊपर की साइड होने चाहिए, नीचे की साइड नहीं होने चाहिए। अब ऊपर की साइड से फैब्रिक में थोड़ा इक्वल कर दे रही हूँ इसको, जो भी बराबर नहीं है। और अब मैं यहाँ से लेंथ का निशान लगा लूँगी। सोलह इंच मुझे स्लीव चाहिए तो सत्रह इंच में रख रही हूँ, क्योंकि नीचे से भी सिलाई हो जाएगा हाफ इंच और ऊपर से भी हाफ इंच सिल जाएगा। अब यहाँ से हम सेवन पॉइंट फाइव इंच निशान लगा रहे हैं लंबाई, और यहाँ से तीन इंच इसको मिला लेंगे और ऐसे इसको शेप दे देंगे इस तरह से। नीचे बॉटम देख लेते हैं कितना रखना है। नीचे बॉटम सेवन इंच रख रही हूँ, जितना हमें फिटेड बॉटम चाहिए होगा बाद में हम निशान लगा लेंगे, बाकी मार्जिन में चला जाएगा। इस लाइन को हम मिला लेंगे इस तरह से और अब इसकी कटिंग कर लेंगे।
अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। बीच में एक कट लगा दे रही हूँ और उसके बाद ना फ्रंट स्लीव्स जो हो, होता है ना थोड़ा डीप होता है तो ऊपर से दो पल्ले उठा के इसको हम थोड़ा सा डीप कटिंग कर देंगे। मैं निशान लगा दे रही हूँ कितना हमें करना है। ये देखिए इस तरीके से आपको शेप देना है इसको और ऐसे कटिंग कर लेना है। तो ये हमारा फ्रंट के लिए हो गया स्लीव्स रेडी, दोनों पल्ले में हो गया। अब इसको नाप लेते हैं कितना आ रहा है, ये नौ इंच आ रहा है। ये एक बार मैं आपको और नाप के दिखा दे रही हूँ। ये देखिए ये नौ इंच आ रहा है तो इजीली स्लीव्स बन जाएगा, कोई छोटा बड़ा नहीं होगा ये। और आप देख देख भी लीजिएगा कि किस तरीके से ये हमने एकदम परफेक्टली बना दिया है। शोल्डर जोड़ते समय छोटा बड़ा नहीं हुआ है स्लीव्स। अब यहाँ पे नेक का हम मेजरमेंट देख लेते हैं किस तरीके से करना है। नेक की चौड़ाई तीन इंच रखेंगे और गहराई आप अपने अकॉर्डिंग जितना रखना चाहें रख सकते हैं। यहाँ पर मैं गहराई का निशान सेवन इंच पे लगा रही हूँ और थोड़ा सा और ऊपर हम निशान लगाएंगे फाइव पॉइंट फाइव इंच पर, साढ़े पाँच इंच पे निशान लगा दिया है। थोड़ा सा नीचे लगा रही हूँ, फाइव पे लगा दिया था मैंने, फाइव पॉइंट फाइव इंच चाहिए। यहाँ तीन इंच पे निशान लगाएंगे, इसको मिला लेंगे। ऐसे ही नीचे वाला पल्ला पार्ट भी मिला लेंगे तीन इंच पे इस तरह से, और ये स्ट्रेट लाइन दोनों को भी मिला लेंगे। अब जो आपको नेक चाहिए उसके अकॉर्डिंग आप बना सकते हैं। मैं जो मुझे जो नेक चाहिए उसके अकॉर्डिंग मैंने इसमें निशान लगाया हुआ है। तो डेढ़ इंच पे निशान लगा दिया मैंने इस तरीके से पहले तो, और इसको हम शेप दे देंगे। वैसे कुर्तीज़ में ये वाली नेक डिज़ाइन बनी होती है, अगर आप चाहें तो ये वाला नेक डिज़ाइन ट्राई कर सकते हैं, इजी है। इसको राउंड शेप दे दिया ऊपर वाले पल्ले को, यहाँ से आधा इंच का निशान देंगे किनारी से और इसको भी मिला लेंगे इस तरीके से। ज़्यादातर शॉर्ट कुर्तीज़ वगैरह में यही नेक बनी होती है और अच्छा भी लगता है। एक इंच का मार्जिन they देंगे नीचे तक इस तरीके से और इनको मिला लेंगे ऐसे। और अब हम इसकी कटिंग कर लेंगे, पर हाफ इंच का गैप देते हुए कटिंग करेंगे क्योंकि किनारी हमें फोल्ड करनी होगी। ये देखिए इस तरीके से हो गया। और अब हमें क्या करना होगा ना, दूसरी साइड भी ना इसके निशान लगाना होगा हमें। तो एक बार ना मैं चौक से इसे डार्क कर ले रही हूँ और दूसरी साइड ना ऐसे टैप टैप करके दूसरी साइड भी सेम निशान लगा लेंगे हम, ताकि दोनों साइड सेम डिज़ाइन आ जाए इस तरह से। दूसरी साइड भी सेम वही निशान बन गया है। अब इसको बस थोड़ा सा हम डार्क कर लेंगे। ये हो गया।
तो विदाउट बुकरम अभी आप देखेंगे बहुत ही इजी तरीके से हमने नेक को रेडी कर लिया है। और इस वीडियो को जब मैं अपलोड कर रही हूँ ना तो इससे पिछले वाली वीडियो है ना, बिल्कुल सेम यही वाला नेक डिज़ाइन मैंने बताया है। मैंने नेक डिज़ाइन डाला है, बना कैसे बना सकते हैं, तो मैंने यही वाला नेक डिज़ाइन बनाया हुआ है। मिड में हमने कट लगाया हुआ है फैब्रिक के, तो बस उसी मिड से मिलाते हुए ना इसको भी रख देंगे। तो इसके भी मिड में मैंने कट लगा दिया है नेक के, और इसके ऊपर ऐसे मिलाते हुए रख देंगे। अब इसके ऊपर सिलाई लगा लेंगे, किनारी इसकी हम पहले फ़ोल्ड कर लेंगे। अब मिड में ना जहाँ पे किनारा जो बन रहा है वहाँ से कट लगा के इजीली हो जाएगा फ़ोल्ड करने में, तो फ़ोल्ड करके सिल लेंगे। ये देखिए सिल दिया है मैंने, और हाफ इंच से भी कम का मार्जिन देते हुए इसको कटिंग कर लेंगे इस तरह से। मिड में एक कट लगा देंगे और किनारियों पे लगा देंगे, जहाँ से राउंड शेप है वहाँ पर छोटे छोटे कट्स लगा देंगे ताकि फ़ोल्ड करने में आसानी हो। अब इसको हम फोल्ड करेंगे और जो नोक जहाँ पे जो किनारी विनारी है उसकी नोक वाले पार्ट ना पहले निकालें ताकि उसमें ना फिनिशिंग आ जाए एकदम इस तरह से। ये देखिए, और इसको ना ऐसे नेल्स से आप अपनी उंगलियों से एक दो बार रगड़ोगे ना या हाथ से ही वो करोगे तो एकदम फिनिशिंग आ जाएगी उसके अंदर, वरना आप आयरन कर दो इसको तो और अच्छे से सेट हो जाएगा। मैं अभी इस तरीके से कर दे रही हूँ, बाद में इसको आयरन कर दूँगी। तो एक साइड तो देखिए हो गया, दूसरी साइड भी इस तरीके से इसको सेट कर देंगे। और नेक की गहराई मैंने इतनी रखी हुई है, आप अपने अकॉर्डिंग इसको और बढ़ाना चाहें तो बढ़ा सकते हैं, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। नॉर्मली वैसे मीडियम साइज़ इतनी बिल्कुल सही रहेगी सभी के लिए। पीछे तुरपाई हो जाएगा। और अब हम बैक नेक रेडी करेंगे। तो बैक नेक के लिए हमें फ्रंट नेक तो रेडी हो गया, बैक नेक के लिए हमने कटिंग कर ही लिया था। तिरछी पट्टी हमें क्या करना है, इसको सिल देना है। ये देखिए सिल दिया है मैंने, और इसमें भी छोटे छोटे नॉचेस ऐसे लगा देंगे, कट्स लगा देंगे। अब इसको हम फोल्ड करके सिल लेंगे। अब सिंपली इसको इस तरीके से फोल्ड करके सिल लेंगे इस तरह से। ऐसे हम पूरा फोल्ड करते हुए सिल लेंगे। नॉर्मली जो बेबीज़ के फ्रॉक वगैरह भी मैंने बनाए हैं और भी बहुत सारे नेक डिज़ाइन वगैरह बनाए हैं तो मैंने आपको बता रखा है। इसमें आपको सीधी पट्टी नहीं लेनी, सीधा कपड़ा लेके नहीं बनाना, वरना ये रेडी नहीं होगा। कपड़ा तिरछा ही आपको लेना है इसको सेट करने के लिए अच्छे से। अब हम फ्रंट नेक लेंगे और उसका सीधा वाला पल्ला अंदर की साइड रखेंगे इस तरीके से, और इसको पलट लूँगी मैं इस तरीके से। देखिए अब हमें ऐसे सिलना है कि शोल्डर जो है ना किनारी नज़र नहीं आएगी, फिनिशिंग के साथ रेडी हो जाएगी। तो ऐसे रखते हुए अब इसको हमें सिल लेना है।
ये जो है ना ऐसे रख के इसके ऊपर पीछे वाली जो जिस पे हम तुरपाई करेंगे वो वाला पल्ला इस तरीके से रख के सिल देना है। ये देखिए ऐसे रखना है, फ्रंट वाले का ये वाला पल्ला इस तरीके से इसके ऊपर रख लेना है और सिल लेना है जिसमें तुरपाई होनी है। अब इसको जब आप पलटेंगे तो देखिए इस तरीके से आ जाएगा, किनारी में एकदम फिनिशिंग आ गई, कोई किनारी नज़र नहीं आ रही है। तो इतना इजीली आप नेक को रेडी कर सकते हैं कुछ ही मिनटों में। और यहाँ पे तुरपाई होनी है फ्रंट में, बैक रेडी हो गया है। अब हमें स्लीव्स जॉइन कर लेना है। ये देखिए इस तरीके से है, स्लीव्स को जॉइन कर लेंगे। और मैं आपको दिखा देती हूँ कि छोटा बड़ा पड़ रहा है नहीं पड़ रहा है, एक बार इसमें जॉइन करके। ये देखिए, ये आपको देख लेना है कि फ्रंट वाला पल्ला इसमें या बैक वाला पल्ला कौन सा लगेगा, इस चीज़ का भी ध्यान रखना है। जिसमें हमने डीप कटिंग करी थी ना वो फ्रंट में आएगा। तो मिड में हमने कट लगाया था इस तरीके से रखते हुए, ये देखिए मिड में आ रहा है, ये बिल्कुल परफेक्ट है और यहाँ तक आ गया ये। और नीचे का बॉटम भी फोल्ड कर लेना है, ऐसे ही दूसरी साइड भी ज्वाइन कर लेना है और बॉटम भी साथ के साथ फोल्ड करना है हमको। स्लीव्स इसके मैंने ज्वाइन कर दिए हैं इस तरह से। और उसके बाद ना हमें क्या करना है, दोनों को मिलाते हुए ना फिटिंग का जो निशान लगाया हुआ है वो एक साइड तो लगा हुआ है, दूसरी साइड भी लगा देंगे। और बॉटम का कितना फिटिंग रखना है स्लीव्स का, उसका भी निशान लगा लेंगे और इसको भी मिला लेंगे फिटिंग के मेजरमेंट के साथ। यहाँ पे मैं पाँच इंच स्लीव्स की जो चौड़ाई है या जो बॉटम जो मैं रख रही हूँ पाँच इंच रख रही हूँ, आप अपने अकॉर्डिंग रख सकते हैं। और इसको फिर ऐसे रखते हुए मिला लेंगे उससे लाइन से। ये देखिए ऐसे हो जाएगा। सिल लेने के बाद जो थोड़ा सा एक्स्ट्रा मार्जिन जो आ रहा है ना स्लीव्स के पास, उसको कट कर देंगे, या अभी कट करना चाहें तो आप भी कट कर सकते हैं आप। तो देखिए इक्वल हो गया, ये इस तरह से शेप में आ गया। और ऐसे ही दूसरी साइड भी निशान लगा लेंगे हम इस तरह से रखते हुए। ये देखिए एक इंच का मार्जिन था वो निशान लगा दिया, ऊपर पाँच इंच का मार्जिन है उसका भी निशान लगा देंगे यहाँ पर हम। यहाँ पर ऐसे रखते हुए पाँच इंच पे, और इसको भी मिला लेंगे सेम पहले की तरह। उम्मीद है आपको यहाँ तक सारे पॉइंट्स जो भी मैंने बताया अच्छे समझ में आ गया होगा। फिर भी कोई डाउट है ना, आप आराम से मुझसे भेजिए, कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, मेरे इंस्टाग्राम हैंडल है उस पर पूछ सकते हैं। तो इसको भी सिल लेंगे और इधर साइड भी सिल लेंगे नीचे चाक तक। सिल लेने के बाद ये देखिए सिल लिया है मैंने।
रेडी हो गया ये, सिल दिया है और ऐसे ही है ये। नॉर्मली जैसे चाक फोल्ड करते हैं ना उसे वैसे ही आपको फोल्ड कर लेना है। यहाँ पर एक इंच का निशान जो हमने लगाया हुआ है ना वो पूरे में लगा लेंगे। चाक की जैसे चाक जैसे फोल्ड करते हैं उसकी मैंने स्पेशली वीडियो अपलोड करी हुई है, तो उसे भी आप देख सकते हैं, नीचे डिस्क्रिप्शन में भी मैं डाल दूँगी। और बहुत ही इजी तरीके से इसमें मैं नहीं डाल रही हूँ, वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी क्योंकि मैंने ऑलरेडी इसमें नेक की कटिंग और स्टिचिंग भी डाल दी है। और यहाँ पर मैं चाक वगैरह फोल्ड करते हुए भी डाल दूँगी तो और लंबी हो जाएगी। तो नॉर्मली देखिए इस तरीके से आप सिल लेंगे। अभी जो फ्रंट वाला पार्ट है ना, जो जो short Kurti का जो फ्रंट पार्ट है, वहाँ पे हमें क्या करना है, एक पट्टी लगानी है। ये ऑप्शनल है, अगर आपके पास है तो आप लगा सकते हैं, अगर आप और वरना आप ऐसे नॉर्मली रखना चाहते हैं ना इस, इस कुर्ती को, इतना तो रेडी हो गया, आप कुछ नहीं करना है इसके अंदर। बट अगर आप इसमें लगाना चाहते हैं इस तरीके से पट्टी तो आप इसे लगा सकते हैं। फ्रंट में इस तरीके से आपको किनारी फोल्ड करनी है। फोल्ड करने के बाद देखिए थोड़ा सा तिरछा करते हुए इसे फोल्ड करके ऐसे रख लेना है। और इसको अब हम रख लेंगे इसको मशीन पे ऐसे। और अब पहले किनारे मिलाते हुए सिलते चले जाएंगे, ये देखिए। और जो किनारी ये वाला आ रहा है ना, इसको बिल्कुल एंड तक हम किनारी तक सिल देंगे ऐसे। फिर यहाँ से घुमा देंगे इसको फोल्ड करते हुए, ये देखिए ऐसे अंदर की साइड करते हुए, और इसको भी सिल देंगे पूरा, ऐसे सिलते हुए ले आएंगे। ये देखिए हो गया, ऐसे दिख रहा है। तो नॉर्मली एकदम किनारे से किनारे मिलते हुए आपको चारों कोने तक सिलते चले जाना है ऐसे। फिर हम दूसरी साइड से दूसरा वाला पल्ला घुमाते हुए सिलते हुए आएंगे। इसको भी देखिए एक, एक किनारा आ गया, एकदम कोने तक सिल देना है, बिल्कुल जितना कोने तक हो सके। और उसके बाद फिर ऐसे दूसरी साइड भी ले आना है, ये देखिए ऐसे। अब यहाँ पे जो हमें क्या करना है, थोड़ा सा कट कर देना है फैब्रिक को जो भी एक्स्ट्रा है, और ऐसे फोल्ड करते हुए ऐसे ही देखिए तिरछा, अंदर की साइड तिरछा रखना है, बाहर की साइड सीधा रखा है। अब यहाँ से ही फोल्ड कर देंगे ऐसे। अब ऐसे इसको हम सिल देंगे, ये देखिए। अब इस वाले पार्ट में हमें क्या करना है, पहले तो किनारी को फोल्ड करना है, बाद में किनारी फोल्डिंग करेंगे। देखिए ऐसे पहले फोल्ड कर लेंगे और जो जो कपड़ा ऊपर की साइड आ रहा है ना उसे अंदर की साइड कर देना है। ये देखिए ऊपर करेंगे तो ऐसे हो जाएगा, तो अंदर की साइड कर देंगे ऐसे इस तरीके से। तो ये हो गया सेट और ऐसे सिल देंगे इसको। यहाँ पे किनारे भी वो कर देंगे, सिल लेंगे। अब उसके बाद हम इसको इधर की साइड से सिल लेंगे पूरा।
तो इस पूरी वीडियो में ना कटिंग और स्टिचिंग मैंने आपको दोनों ही बता दिया है, मतलब सारी चीज़ें बता दी हैं, केवल मैंने दामन फोल्ड करना नहीं बताया, जैसे चाक फोल्ड जिसे कहते हैं, तो वो आप मेरे नीचे चैनल के डिस्क्रिप्शन में देख सकते हैं, इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में, और नहीं आता तो आप उसको देख के समझ सकते हैं। बाकी जो मेन मेन सारी चीज़ें थी वो मैंने बता दी है और फाइनल लुक इसका इस तरीके से आया है। आपको कैसा लगा ये ज़रूर बताइएगा, short Kurti कैसा लगा, और जो भी मैंने मेथड बताए आपको समझ में आए या नहीं आए वो भी आप बता सकते हैं। और कुछ डाउट हो ना तो आप इजीली आराम से पूछ सकते हैं, मैं बिल्कुल रिप्लाई करूँगी नीचे कमेंट बॉक्स में। तो आज की वीडियो में इतना ही। Thank you so much for watching this video. Thank you.